जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 6.5 का क्वेश्चन नंबर चौदह। इसमें हमें दिया गया है ए में से त्रिभुज ए बी सी की बाजू बी सी पर जो लंब है, देखो बी सी पर जो लंब है वो डी में इस तरह से छेदता है कि डी बी बराबर है three C D D sorry D B बराबर है तिगुना सी डी का, ओके। तो यहाँ पर हमें प्रूव करना है टू ए बी स्क्वायर बराबर two A C square plus B C square, okay. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर लिखना है डी बी बराबर थ्री सी डी, जो हमें गिवन है। डी बी बराबर थ्री सी डी, तो बी सी हो जाएगा हमारा D B plus C D बराबर three C D plus C D, okay. B C, B C हमने क्यों ऐसा लिखा? बी सी बराबर, देखो ये बी सी है पूरा, बराबर हो जाएगा D B plus C D, क्योंकि इसके दो हिस्से हैं, ठीक है। अब हमें गिवन है three C D D B के बराबर, तो जहाँ डी बी है वहाँ हम लिख देंगे three C D plus C D, तो ये हो जाएगा क्या? ये हो जाएगा बी सी बराबर फोर सी डी। इन दोनों को जोड़ देंगे तो फोर सी डी आ जाएगा। इसको हम देंगे समीकरण एक का नाम, ठीक है। अब त्रिभुज ए डी बी में देखो, ए डी बी में हम काम कर रहे हैं। अब त्रिभुज ए डी बी में जो जो हमें गिवन है वो हम यहाँ पे लिख देंगे। कोण डी बराबर है नब्बे डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर हम लगा देंगे पाइथागोरस प्रमेय, ए बी का स्क्वायर बराबर A D square plus D B square, ये हो गया हमारा पाइथागोरस प्रमेय, ओके। पाइथागोरस प्रमेय लगा दिया यहाँ पर हमने। अब त्रिभुज ए डी सी में, ए डी सी में एक बार हमने इस त्रिभुज को लिया, एक बार हम ये ले रहे हैं त्रिभुज ए डी सी में, त्रिभुज ए डी सी में कोण डी बराबर है नब्बे डिग्री, तो यहाँ पर भी पाइथागोरस प्रमेय लग जाएगा। ए सी स्क्वायर बराबर A D square plus C D square, तो यहाँ पर भी पाइथागोरस प्रमेय हमारा लग गया है। अब दो में से तीन को हम यहाँ करेंगे माइनस, ये हमारा समीकरण, ये समीकरण दो है और ये समीकरण तीन है, ठीक है। तो दो में से तीन को माइनस करेंगे, दो में समीकरण दो में से तीन को घटाने पर, ठीक है? समीकरण दो में से तीन को हम यहाँ पर घटा रहे हैं तो हमारा आंसर आएगा A B square minus A C square बराबर A D square plus D B square minus कर रहे हैं A D square plus C D square, okay. तो यहाँ पे आ जाएगा A B square minus A C square बराबर A D square plus D B square minus plus minus A D square minus plus minus C D square, okay. तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर एक लाइन डाल देते हैं ताकि हमें पता चले अलग अलग काम हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। A B square minus A C square बराबर ए डी से ए डी कैंसिल because एक प्लस का है और एक माइनस का है, तो यहाँ पर आ जाएगा डी बी स्क्वायर जो बचा है और minus C D square, A B square minus A C square बराबर डी बी के वर्ग की जगह हम लिख देंगे, देखो ये ये फार्मूला बन रहा है A square minus B square, तो फार्मूला होता है ए प्लस बी और A minus B, D B plus C D, एक बारी प्लस में लिख देंगे और एक बारी माइनस में लिख देंगे। उसके बाद A B square minus A C square, D B plus C D हमारा हो जाएगा बी सी। देखिए कैसे, because ये बी सी के दो टुकड़े हैं यहाँ पर, तो हम इसको बी सी लिख सकते हैं। और यहाँ पर जो हमारा वन आया था, वन हमारा आया था बी सी, ठीक है, तो बी सी की जगह हम क्या लिख देंगे, three C D, sorry D B, D B कहाँ था हमारा, डी बी, डी बी, डी, हाँ डी बी रहा देखो, है ना, तो डी बी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, three C D, three C D minus C D, तो यहाँ पर A B square minus A C square बराबर बी सी, और यहाँ ब्रैकेट में आ जाएगा तीन सी डी में से एक सी डी को माइनस किया तो टू सी डी, ठीक है। अब समीकरण को दो से गुणा कर देंगे हम, इस पूरे को दो से गुणा, दो से गुणा करने पर, ठीक है, गुणा करने पर क्या आ जाएगा, two A B square minus two A C square बराबर दो को चार, दो से गुणा करेंगे तो फोर सी डी और यहाँ पे आ जाएगा B C as it is. Okay, उसके बाद two A B square minus two A C square B C, B C का बी सी आ जाएगा और फोर सी डी हमारा देखो यहाँ पर हमने प्रूव किया था बी सी बराबर फोर सी डी, तो बी सी की जगह हम क्या लिख देंगे यहाँ पर four C D, sorry four, four C D की जगह बी सी लिख देंगे और बी सी की जगह बी सी हम लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा टू ए बी स्क्वायर बराबर ये माइनस का है उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा ए सी स्क्वायर और प्लस में बी सी और बी सी को गुणा करेंगे तो बी सी का वर्ग, ये हमारा प्रूव हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन में हमें दिया है सम का समबाजू त्रिकोण ए बी सी है, उसकी बाजू बी सी डी पर डी वी एक बिंदु है, बी डी जो है वो एक बटे तीन बी सी है। देखो जो बी डी है वो एक तिहाई हिस्सा है बी सी का, तो साबित करो नाइन ए डी स्क्वायर बराबर सेवन ए बी स्क्वायर। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर जो हमें दिया है सबसे पहले हम लिखेंगे जो हमें दिया है, क्या दिया है, समबाजू त्रिकोण, समबाजू त्रिकोण, समबाजू त्रिकोण है, उसमें ए बी सी की बाजू जो हमें दिया है हम वो लिख रहे हैं पहले, बी सी पर डी बिंदु है जो बी डी बराबर है एक बटा तीन बी सी, ये हमें गिवन है, ठीक है। अब हमें जो प्रूव करना है लिखेंगे हम, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है हमें क्या सिद्ध करना है, नाइन ए डी स्क्वायर बराबर है सेवन ए बी स्क्वायर के, ठीक है। तो सिद्ध करना हम शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक रचना कर दी है, इसमें रचना क्या की है देखो, ए एम लंब है बी सी पर, ये हमने यहाँ पे रचना कर दी है। यहाँ लिख देंगे हम रचना, सम को सॉल्व करने के लिए कभी-कभी रचना हम कर देते हैं। ए एम लंब है बी सी, ये हमारी है रचना, जहाँ एम ए बी सी पर है, जो एम है वो बी सी पर है, ठीक है।
जहाँ एम बी सी पर है। ओके, अब हम यहाँ पे साबिती करना शुरू करते हैं। त्रिभुज ए बी, सॉरी ये बी है, सी समबाजू त्रिकोण है। ओके, ए बी सी एक समबाजू त्रिकोण है, तो मानेंगे यहाँ पर समबाजू है इसलिए तीनों बाजू बराबर होनी चाहिए। तो माना ए बी बराबर है बी सी बराबर है ए सी बराबर है ए, बिकॉज़ ये एक समबाजू त्रिकोण है तो तीनों बाजुओं को हम ए मान लेते हैं, समबाजू है तो तीनों बाजू बराबर। ओके, त्रिभुज ए बी सी में ए एम लंब है, है ना, ये ए एम हमारा लंब है, तो ए एम मध्यगा है, मध्यगा है, मध्यगा होती है जो दो हिस्सों में बांटती है, तो इसलिए हम यहाँ लिख सकते हैं बी एम बराबर आधा है बी सी का। जो बी एम है वो आधा है बी सी का, तो यहाँ पे हम लिख देंगे आधा ए, क्योंकि बी सी को हमने क्या माना है ए, तो यहाँ पे बी सी की जगह हमने ए लिख दिया, ठीक है। और बी डी एक बटे तीन है बी सी का, ये हमें क्वेश्चन में दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे डी सी बराबर है दो बटे तीन बी सी का। ओके, जो डी सी है, डी सी है वो दो बटे तीन, देखो दो कहाँ से आया, ये दूसरा हिस्सा है, ये पहला हिस्सा, यहाँ से एक दो तीन, तीन हिस्से हैं, तो यहाँ पे जो डी सी है, डी सी वो क्या हो जाएगा, दूसरा हिस्सा, दूसरा हिस्सा, टोटल हिस्से कितने हैं, एक दो तीन, तो नीचे तीन आ जाएगा, ठीक है। और दो डी सी क्या हो जाएगा, डी सी, देखो डी सी दो बटे तीन हो जाएगा बी सी का, ठीक है। तो बी डी, बी डी बराबर एक बटे तीन बी सी, जो बी डी है वो एक, एक तिहाई हिस्सा हो गया बी सी का, तो इसे हम लिख देंगे एक बटे तीन ए, क्योंकि बी सी हमने यहाँ पर ए माना है तो बी सी की जगह हम ए लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर डी एम बराबर हो जाएगा B M minus B D. कैसे, डी एम बराबर बी एम, बी एम में से माइनस करेंगे किसको, बी डी को, तो हमारा निकल के आएगा डी एम। ओके, तो ये हो जाएगा एक बटे दो ए, ठीक है, बी एम की जगह हम एक बटे दो ए लिखेंगे, हमने पहले किया हुआ है, minus B D, B D कितना है एक बटे तीन ए, ओके। तो इसे हम सॉल्व करेंगे कैसे, पहले तिरछी गुणा, पहले तिरछी गुणा और फिर छेदों की गुणा। तो तीन एकम तीन माइनस, सॉरी ये ए आएगा यहाँ पर, तीन एकम तीन ए, दो एकम दो ए, और अब छेदों की गुणा दो तिया छः, तो तीन में से दो गया तो एक ए बटे छः, ठीक है। ये हमारा आंसर आ गया डी एम का। तो डी एम आ गया हमारा एक बटे छः ए। अब हम आगे इसको सॉल्व करेंगे, तो आगे सॉल्व करने के लिए मुझे यहाँ से डिलीट करना होगा, ठीक है, यहाँ से हमें डिलीट करना होगा क्योंकि जगह नहीं है। तो अब हम आगे सम को सॉल्व करेंगे। त्रिभुज, सॉरी पेंसिल नहीं ली, त्रिभुज ए एम बी में, ए एम बी में कोण एम बराबर है नब्बे डिग्री, ओके। तो यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय लग जाएगा, ए बी स्क्वायर बराबर A M square plus B, sorry ये एम है स्क्वायर। अभी सबकी हम वैल्यू यहाँ पे रख देंगे, ए बी स्क्वायर हो जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है, A M square as it is, इसकी कोई वैल्यू हमारी नहीं आई थी। बी एम स्क्वायर हो जाएगा एक बट्टे चार ए का वर्ग, ओके। तो यहाँ पे ए एम स्क्वायर बराबर हो जाएगा एक बट्टे चार ए का वर्ग, और जो ये ए का वर्ग है इसको हम इस तरफ लाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ए का वर्ग माइनस फोर ए का वर्ग अपॉन में फोर। तो यहाँ पे आंसर आएगा हमारा तीन बट्टे चार ए का वर्ग, यानी कि जो ए एम है ए एम का वर्ग आ गया तीन बट्टे चार ए का वर्ग, ठीक है। अब हमें इसे आगे सॉल्व करना है, अभी ए एम डी हमारा बाकी है, तो यहाँ से हम डिलीट कर देंगे, ये हमने डिलीट कर दिया। अब यहाँ पे काफ़ी सारी जगह हो गई है। अब त्रिभुज A M D, A M D कहाँ है त्रिभुज A M D, A M D, त्रिभुज ए एम डी में क्या है हमारे पास, कोण एम, कोण एम बराबर है नब्बे डिग्री, और इसमें हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, ए डी का वर्ग बराबर ए एम वर्ग प्लस डी एम का वर्ग। ओके, तो यहाँ पे देखो ए एम का वर्ग हमारा आ चुका है तीन बटे चार ए का वर्ग प्लस डी एम का वर्ग, यानी कि ये हो जाएगा एक बटे छः, ये हमारा आ चुका था यहाँ पर, है ना, एक बटे छः हमारा यहाँ पे आ चुका था। ए का वर्ग, अब इसे सॉल्व कर देंगे, तीन बटे चार ए का वर्ग प्लस एक का वर्ग एक ही होता है, छः का वर्ग छत्तीस ए का वर्ग। ओके, अब इसे सॉल्व करते हैं, कैसे करेंगे, पहले तिरछी गुणा और फिर छेदों की गुणा। छत्तीस तिया हो जाएगा एक सौ आठ ए का वर्ग, चार एकम चार ए का वर्ग और फिर छत्तीस चौके हो जाएगा एक सौ चवालीस, एक सौ आठ और चार हो जाएंगे हमारे एक सौ बारह ए का वर्ग upon one sorry double four. इसको हम जब दो से काटेंगे तो हमारा आंसर आएगा सात बटे नौ ए का वर्ग। ठीक है, अब सात बटे नौ ए का वर्ग आ गया, तो यहाँ पर क्या था, ए डी का वर्ग, है ना। इसको हम यहाँ से डिलीट करना पड़ेगा पहले, वरना जगह नहीं है हमारे पास। ठीक है, अब इस नौ को पहले यहाँ लिख लेते हैं, सॉरी पेंसिल नहीं ली। ए डी का वर्ग बराबर सात बटे नौ ए का वर्ग। अब इसको यहाँ तिरछी गुणा कर देते हैं, तो ये नाइन ए डी का वर्ग बराबर सात ए का वर्ग, जो हमें यहाँ पे प्रूव करना था, लेकिन ए के वर्ग को हम ए बी स्क्वायर लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये प्रूव हो चुका है। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा सोलहवां क्वेश्चन। સમબાજુ ત્રિકોણ में साबित करो कि કોઈ પણ બાજુના વર્ગના तीन गुना પણ વેધના चार गुना बराबर छः। ओके, तो चलो शुरू करते हैं। ए बी सी एक समबाजू त्रिकोण है। देखो ए बी सी हम यहाँ लिखेंगे, ए बी सी एक समबाजू त्रिकोण है जिसमें ए डी ए डी लंब है, ओके। तो ए बी इसमें हमें मानना पड़ेगा क्योंकि हमें कोई मेजरमेंट नहीं दिया है। माना ए बी बराबर है बी सी बराबर है सी ए बराबर है ए। सबको हमने ए मान लिया क्योंकि हमें कोई मेजरमेंट नहीं दिया गया है। जो वैध है यहाँ पर वो मध्यगा है। मध्यगा का मतलब दो हिस्सों में बांट रही है वो त्रिभुज को। ये मध्यगा है ए डी जो त्रिभुज को दो हिस्सों में बांट रही है। तो कैसे हो जाएगा ये, बी डी बराबर आधा है बी सी, है ना। बी डी आधा किसका हो जाएगा, बी सी का, तो ये हो जाएगा ए बटे दो, ठीक है। अब त्रिभुज ए डी बी में, ए डी बी में कोण डी बराबर है नब्बे डिग्री। यहाँ पे हम लगा देंगे पाइथागोरस प्रमेय, ए बी स्क्वायर बराबर A D square plus B D square. तो सभी की वैल्यूज़ रख देंगे, ए स्क्वायर बराबर A D square plus A बट्टे दो का वर्ग। आगे यहाँ पर सॉल्व करेंगे, ए स्क्वायर बराबर A D square plus A का स्क्वायर हो जाएगा और दो का स्क्वायर होता है चार। तो यहाँ पे पक्षांतरण करेंगे, ए स्क्वायर ये, ये जो ए स्क्वायर अपॉन फोर है ये इस तरफ आ जाएगा, तो ये माइनस का हो जाएगा बराबर ए डी स्क्वायर तिरछी गुणा चार एकम चार एक का वर्ग माइनस ए का वर्ग अपॉन फोर बराबर ए डी का वर्ग, चार में से एक गया तो तीन ए का वर्ग अपॉन फोर बराबर ए डी का वर्ग। ओके, तो यहाँ पे रह गया हमारा ए डी का स्क्वायर, हाँ तीन ए स्क्वायर बराबर चार की हो गई तिरछी गुणा, तो चार ए डी का वर्ग। तो यहाँ पर तीन हमने ए माना था बाजू, तो ये हो जाएगा बाजू का वर्ग बराबर चार ए डी हमारा क्या था, लंब, तो ये हो गया लंब का वर्ग जो कि हमें प्रूव करना था। हमें प्रूव करना था बाजू, बाजू के वर्ग, बाजू के वर्ग का तीन गुना, बाजू के वर्ग का तीन गुना लंब के वर्ग के चार गुना होता है। ये हमें यहाँ पर प्रूव करना था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बोला है सच्चा जवाब बताइए और उसको टेस्ट भी करना है। तो त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर है सिक्स रूट थ्री, यानी कि इसको हम मानते हैं दस पॉइंट अड़तीस सेंटीमीटर। तो ये ए बी आ गया। ए सी है बारह और बी सी है छः, तीनों वैल्यूज़ आ गई हैं। तो ए सी हमारा कर्ण है, ए सी कर्ण है क्योंकि वो सबसे लंबी भुजा है, ठीक है। तो बारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा, वन डबल फोर, और बाकी दोनों भुजाओं का वर्ग छः रूट तीन का वर्ग प्लस छः का वर्ग, तो छः छिक छत्तीस, छत्तीस तिया एक सौ आठ हो जाएगा, प्लस छत्तीस, because छः छिक छत्तीस, ये हो गया एक सौ चवालीस। तो हम इसे लिख सकते हैं बारह का वर्ग यानी कर्ण का वर्ग, छः रूट थ्री का वर्ग प्लस छः का वर्ग, दोनों बराबर हैं। कितने हैं दोनों, एक सौ चवालीस बराबर एक सौ चवालीस। तो इस तरह से पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार हमें यहाँ लिखना होगा पाइथागोरस प्रमेय अनुसार त्रिभुज ए बी सी काटकोण त्रिकोण है, त्रिभुज ए बी सी समकोण त्रिकोण है जिसमें ए सी कर्ण है, ए सी कर्ण है, सामने का कोण बी समकोण है, समकोण है और कोण बी बराबर है नब्बे डिग्री। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।